तो इस वीडियो में जो हम हीरो I S L का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Mumbai City F C versus Hyderabad F C के बीच। मैच का वेन्यू होगा न्यूट्रल गोवा। रात में नाइन थर्टी पी एम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। अब दोस्तों जो मुंबई सिटी एफ सी है ये I S L की one of the best side है और पिछले साल की तरह इस साल भी ये वन ऑफ the favourites है I S L title जीतने के लिए। आपको पता ही होगा लास्ट सीजन इन्होंने I S L का टाइटल जीता था। बात करें हैदराबाद एफ सी की, ये भी एक अच्छी साइड है, इनकी स्क्वाड क्वालिटी भी अच्छी है, बट मुंबई सिटी एफ सी के कंपैरिजन में आप देखें तो आप हैदराबाद को वीक साइड ही कहेंगे अगर इनको मुंबई सिटी एफ सी से कंपेयर किया जाए। फिलहाल इन्होंने last season narrowly playoffs escape किया था, या एक तरीके से कह लीजिए कि नैरो मार्जिन से चूके थे प्लेऑफ्स में पहुंचने से, फिफ्थ पोजीशन में इन्होंने फिनिश किया था। फिलहाल अभी तक इन दोनों क्लब्स ने एक एक मैच खेल लिया है। मुंबई सिटी एफ सी ने अपने पहले ही मैच में under new manager Des Buckingham three nil से एफ सी गोवा को हरा दिया। एफ सी गोवा एक और बहुत स्ट्रॉन्ग साइड और एक इजी थ्री नील की विक्ट्री रजिस्टर करी थी मुंबई सिटी एफ सी ने। और हैदराबाद एफ सी अपना पहला मैच वन नील से चेन्नई एफ सी से हारी। ऑल्दो अगर आपने मैच देखा होगा ना, हैदराबाद ने पूरे मैच में डोमिनेट किया था, बट वो अनलकी रहे थे, पेनाल्टी में उन्होंने गोल कंसीड कर दिया था। लेकिन इस मैच में हैदराबाद ने अच्छा खेला था, बस कहीं ना कहीं जो उनके स्ट्राइकर्स थे उन्होंने फिनिशिंग नहीं की। अगर वो अच्छी फिनिशिंग करते तो श्योरली टू वन टाइप की स्कोर लाइन से हैदराबाद ये मैच जीत सकती थी। फिलहाल इस मैच में मुंबई एक फेवरेट साइड होगी, तो स्मॉल लीग में आप मुंबई को ही फेवर करके अपनी टीम बनाएंगे। बाकी ग्रैंड लीग में आप कुछ कॉम्बिनेशन हैदराबाद फेवर के ले जा सकते हैं और मैक्सिमम कॉम्बिनेशन आप ग्रैंड लीग में मुंबई फेवर के ही ले जाना। फिलहाल हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। इकतालीस सौ से ज़्यादा सब्स वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाके Telegram Channel से ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं प्रोबेबल लाइनअप की। पहले हम फेवरेट्स मुंबई सिटी एफ सी की बात करने वाले हैं। तो ये फेवरेट्स हैं इस मैच में, इनके हम मैक्सिमम प्लेयर पिक करेंगे स्मॉल लीग में यानी कि सेवन, और अपोनेंट के पिक करेंगे सिर्फ फोर प्लेयर। तो मुंबई सिटी एफ सी के लिए विघ्नेश दक्षिणामूर्ति, जिनको लास्ट मैच में इंजरी हुई, इस मैच में बाहर हैं। इनकी इलेवन देखते हैं। मोहम्मद नवाज इनके गोलकीपर होने वाले हैं। चार इनके डिफेंडर होंगे अमय रानावरे, राहुल भेके, मुर्तदा फॉल और मोहम्मद राकिब। अभी के लिए क्लीन शीट तो किसी एक टीम को बैक करना होगा, मैं मुंबई सिटी एफ सी को करूंगा। बहुत अच्छा मुझे इनका क्लीन शीट का चांस लग रहा है। तो फिलहाल के लिए आप इनके चारों डिफेंडर पिक कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा सेफ स्ट्रेटजी रहेगी। अगर आप एक एक्स्ट्रा अटैकर इनका ले जाना चाहते हैं तो फिर भी मैं आपको सजेस्ट करूंगा मिनिमम तीन डिफेंडर तो आप इनके पिक करिए ही करिए। तो फिलहाल के लिए इनके डिफेंस में मेरी नंबर वन जो है मुर्तदा फॉल रहेंगे, जो इनके लीडर है डिफेंस में, मेन सेंटर बैक आप कह लीजिए, हेडर्स में बहुत सॉलिड है मुर्तदा फॉल और पासेस के भी आपको अच्छे खासे पॉइंट देंगे, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं। नंबर टू चॉइस मेरी अमय रामनावड़े रहेंगे, जो इनके राइट बैक हैं। पहला मैच उतना ज़्यादा खास भी नहीं किया, स्टिल इन्होंने अच्छा किया। डिफेंसिव ऑफेंसिव वाइज मुझे पसंद है, अच्छे फैंटेसी पॉइंट दे सकते हैं। तो ये मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे। अगर आपको किसी एक को ड्रॉप करना है, आप राकिब या बहके में अपने अकॉर्डिंग एक को ड्रॉप कर सकते हैं। ऑल्दो पिछले मैच में दोनों ने अच्छा किया, राकिब ऐसा सब्स्टिट्यूट आए थे, जल्दी आ गए थे, इन्होंने भी अच्छे पॉइंट्स दिए और बहके ने भी, बट स्टिल अगर आपको एक करना ही है ड्रॉप तो मे बी इन दोनों में अपने अकॉर्डिंग आप एक को ड्रॉप कर सकते हैं। वैसे मेरी थर्ड चॉइस राहुल बहके रहेंगे, लास्ट चॉइस मेरी राकिब रहेंगे। डिफेंसिव मिडफील्ड में जाहू खेलेंगे जो इस टीम के one of the best player हैं। अहमद जाहू आपको हर जगह से पॉइंट दे सकते हैं। ये बंदा डिफेंसिव वर्क भी करता है, पास मास्टर है, चांस क्रिएट करता है, corner kick, free kick share करता है दूसरे प्लेयर्स के साथ, तो एक कंप्लीट मिडफील्डर है। ये वही वाले प्लेयर है जैसे हम जॉर्जिनियो, होयबर्ग, सर्जियो बुस्केट्स, इस टाइप के प्लेयर है जो फैंटेसी में हर मैच में रिलायबल बीस से पच्चीस सेव पॉइंट तो देते ही हैं, साथ में असिस्ट वगैरह कर देते तो वो बोनस है। पिछले मैच में एक असिस्ट किया था। तो जाहू मिडफील्ड से मेरी नंबर वन पिक है। इवन आप इनको स्मॉल लीग में वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। लालंग माविया पुइया इनकी न्यू साइनिंग है, इंडियन प्लेयर है, India के one of the best player future में बनने का पूरी तरह से पोटेंशियल है, बट अभी के लिए इनसे अच्छे ऑप्शंस मिल रहे हैं, इनको इग्नोर करते हैं। वैसे आपको ये पिछले मैच में भी इन्होंने अच्छे डिफेंसिव पॉइंट दिए थे, डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं। फिलहाल के लिए अभी के लिए मैं अपुइया को इग्नोर कर रहा हूँ। अटैकिंग मिडफील्ड में कासियो गेब्रियल करके इनकी न्यू साइनिंग है, ये खेलेंगे। पिछला मैच बहुत अच्छा गया था, एक इन्होंने पेनाल्टी ऑन की थी और एंगुलो के साथ इनका लिंकअप प्ले भी अच्छा दिखा था, ऑन टारगेट ले रहे थे, चांस वगैरह क्रिएट कर रहे थे। तो अभी के लिए गेब्रियल को भी मैं यहाँ पे हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा। और उनके साथ ही मैं आइगोर एंगुलो जो इस टीम के स्टार स्ट्राइकर हैं, पहले ही मैच में अपने डेब्यू में दो गोल मार दिए, एक पेनाल्टी में एक ओपन प्ले में। इनको मैं हंड्रेड परसेंट पिक करके कैप्टनसी दूंगा इस मैच में। पिछले सीजन ये एफ सी गोवा में थे, बहुत गोल्स मारे थे और इस सीजन आते ही इन्होंने मुंबई सिटी एफ सी के अपने डेब्यू में दो गोल मार दिए। तो एंगुलो हो गए, जाहू हो गए, गेब्रियल हो गए, तीन मस्ट पिक प्लेयर हैं। अगर आप चार डिफेंडर पिक करते हैं तो सात प्लेयर आपके कंप्लीट हो गए। अगर आप तीन डिफेंडर पिक करते हैं तो आप बिपिन सिंह या रेनियर फर्नांडिस में एक पे पॉइंट ले सकते हैं। पिछला मैच बिपिन सिंह का अच्छा नहीं गया, लेकिन लास्ट सीजन इन्होंने बहुत गोल्स असिस्ट किए थे। बाकी रेनियर फर्नांडिस ने लास्ट मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, एक असिस्ट प्रोवाइड किया था। तो मे बी इन दोनों में अपने अकॉर्डिंग किसी भी पॉइंट ले सकते हैं। ऑल्दो रेनियर उतने कंसिस्टेंट भी नहीं है, लास्ट मैच अच्छा गया, हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस एक्सपेक्ट मत करना। स्टिल अगर आपको पॉइंट लेना है, बिपिन सिंह जिनका लास्ट सीजन अच्छा गया, क्वालिटी बहुत है, इन पे या रेनियर फर्नांडिस पे किसी इन दोनों पे किसी एक पे पॉइंट ले सकते हैं। सेफ जाना है वही चारों डिफेंडर पिक करके ये तीन अटैकर पिक कर लेना। तो ये मुंबई सिटी एफ सी की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीज़ें यहाँ से डिटेल में बता दी। पेनल्टी वगैरह एंगुलो लेते हैं और फ्री किक जाहू कुछ कुछ लेते हैं, कुछ कुछ कॉर्नर किक लेते हैं दूसरे प्लेयर्स के साथ। फिलहाल ये अभी तक के इनके पहले मैच के स्टैट हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर से रिमाइंड दिलाना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी टू हंड्रेड के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं हैदराबाद एफ सी की। तो हालीचरण नर्जरी इस मैच में बाहर है, जो इनके one of the best Indian player है, इनकी कमी खल सकती है।
तो इनकी इलेवन देखते हैं। लक्ष्मीकांत कटीमनी इनके गोलकीपर होंगे, अच्छे सेविंग पॉइंट्स हमें दे सकते हैं, तो मैं इनको सोनली रिकमेंड करूंगा। चार इनके डिफेंडर है आशीष आशीष राय, सना सिंह, हुआनान और आकाश मिश्रा। ऑल्दो मुझे इनके डिफेंसिव प्लेयर बहुत अच्छे लगते हैं, खासतौर पे इनके Indian defensive player Ashish Rai हो गए, सना सिंह हो गए, मिश्रा हो गए। बट यहाँ पे क्या है ना, मैं मुंबई हैवी डिफेंस लेके जा रहा हूँ, उनका क्लीन शीट का अच्छा चांस है। तो फिलहाल ज़्यादा से ज़्यादा मैं आपको एक ही इनका डिफेंडर रिकमेंड करूंगा और वो मेरी चॉइस रहेंगे आशीष राय, जो कि मेरे one of the favourite Indian full back भी हैं। ये बंदा अच्छे खासे डिफेंसिव पॉइंट आपको दे सकता है और ऑफेंसिव वर्क भी करता है। बट अनफॉर्चुनेटली अभी के लिए मैं इनको पिक नहीं कर पाया अपनी स्मॉल लीग टीम में, लेकिन आप इनको श्योरली पिक कर सकते हो, उसके बारे में मैं आगे बताऊंगा। अगर आपको चूज करना है इनके डिफेंस में नंबर वन चॉइस मेरी ये रहेंगे, then रहेंगे आकाश मिश्रा। बाकी हुआनान हो गए, सना सिंह हो गए, दोनों रैंडम हेडेड गोल मार सकते हैं, लेकिन अभी के लिए इतने ऑप्शन हमारे पास नहीं है, तो अभी के लिए मैं इन दोनों में ही किसी एक के साथ जाऊंगा। मेरी चॉइस रहेंगे नंबर वन आशीष रॉय। हितेश शर्मा आप इग्नोर कर सकते हैं, पिछले मैच में जो हैदराबाद हारी, कहीं ना कहीं हितेश शर्मा की वजह से आप कह लीजिए इन्होंने जो पेनाल्टी खाई, इनकी वजह से वो पेनाल्टी हुई थी जो अपोनेंट को मिली थी, तो वहां पे उन्होंने स्कोर कर दिया। वैसे प्लेयर अच्छे हैं बट अभी के लिए इग्नोर करते हैं। जाओ विक्टर मैं श्योरली रिकमेंड करूंगा, इस टीम के one of the best player आप कह लीजिए। ये बंदा आपको अच्छे खासे हर मैच में डिफेंसिव पॉइंट देगा और चांस वगैरह क्रिएट भी कर सकते हैं, रैंडम ओपन प्ले से गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है। तो मिडफील्ड से विक्टर श्योरली पिक करूंगा, साथ में ईडू गर्सिया को भी श्योरली पिक करूंगा, जो इनकी न्यू साइनिंग है। पहले एटी के मोहन बगान में खेलते थे, पहला मैच बहुत अच्छा किया ईडू गर्सिया का, बहुत इन्होंने चांस वगैरह क्रिएट किए, गोल असिस्ट मारने के भी एक दो बार क्लोज क्लोज आए थे गोल मारने के, तो ईडू गर्सिया को भी मैं श्योरली पिक करने वाला हूँ। निखिल पुजारी आप इग्नोर कर सकते हैं, अभी तक कुछ ज़्यादा खास किया नहीं। यासिर को भी इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि वैसे ही हमारे पास इतने अच्छे ऑप्शन हैं तो इनको लेने के लिए स्पॉट नहीं है। ऑल्दो यासिर पोटेंशियल है इनके पास, तो ग्रैंड लीग में आप ट्राई करना। इन दोनों का अभी के लिए स्मॉल लीग में इग्नोर करते हैं। ऑकबेचे जो कि एक former Mumbai City F C player है, पिछले सीजन मुंबई सिटी एफ सी में ही थे, ये अपने ओल्ड क्लब के अगेंस्ट खेलेंगे। आठ गोल दो असिस्ट किए थे इन्होंने last season Mumbai City F C के लिए। बट फर्स्ट मैच में क्या हुआ, जो ये वाला मैच था वन नील नैरो मार्जिन से हारे थे चेन्नई से। इस मैच में हैदराबाद के प्लेयर्स ने बहुत चांस क्रिएट किए थे, लेकिन ऑकबेचे अच्छी फिनिश नहीं कर पाए, तो कहीं ना कहीं इनको फिनिशिंग में प्रॉब्लम हुई। बट स्टिल इस टीम का मेन स्ट्राइकर ऑकबेचे है। अगर इनको हाफ सर्विस में मिलेगी, कभी कभी ये फॉर्म में हुए तो इजीली दो से तीन गोल मार देंगे। तो फिलहाल अभी के लिए मैं ऑकबेचे को पिक कर रहा हूँ। अगर आपको लग रहा श्योर क्लीन शीट आएगी मुंबई सिटी एफ सी की, तो आप ऑकबेचे ड्रॉप करके श्योरली आशीष राय पिक कर सकते हैं। बाकी पेनाल्टी वगैरह मेरे अकॉर्डिंग ऑकबेचे ही लेंगे, फ्री किक ईडू गर्सिया और जाओ विक्टर कुछ कुछ लेते हैं। तो ये हैदराबाद एफ सी की प्रोबेबल इलेवन थी। यहाँ से भी मैंने आपको लगभग सभी चीज़ें डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। और ये इस सीजन इन्होंने अभी तक कुछ भी गोल असिस्ट नहीं किए, ये मैंने इनके इनके लास्ट सीजन के स्टेट लिखे हैं। फिलहाल जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक टू नील या एक two one Mumbai City F C victory के साथ जा रहा हूँ। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है।
गोलकीपर हैदराबाद के लक्ष्मीकांत कटीमनी मैंने पिक किया और इनके मुंबई के चारों डिफेंडर साथ में जाहू, गेब्रियल और आइगोर एंगुलो मैंने पिक किए जो मेरे कैप्टन है। यहाँ मैंने ईडू गार्सिया लिया, विक्टर लिया और ऑगबेचे लिया। अगर आपको लग रहा है ऑगबेचे फ्लॉप जाएगी या हैदराबाद की क्लीन शीट आएगी, ऑगबेचे फ्लॉप जाएंगे, तो इनको ड्रॉप करके आप डिफेंस में आशीष राय पिक कर सकते हैं। तो फिलहाल कैप्टन सेफ एंगुलो रहेंगे, सेफ वाइस कैप्टन जाहू रहेंगे। आप गेब्रियल को भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। डिफेंस में मे भी आप मुर्तादा फॉल को वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। अगर आपको लग रहा है ओपोनेंट मारेगा, आप ऑगबेचे ईडू गार्सिया को वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो फिलहाल ये डेमो रफ टीम थी, जो भी अपडेटेड फाइनल टीम होगी Telegram Channel में लाइनअप आने के बाद हो जाएगी अपडेट, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।